नमस्कार, AaoSeekho के spoken English course में आपका स्वागत। मैं कैलाश शर्मा इस वीडियो में आपको सिखाने जा रहा हूं how to introduce someone, यानी परिचय कैसे लेना, परिचय कैसे देना, इससे जुड़ी हुई कुछ एडिशनल बातें, क्योंकि पिछले वीडियो में हम शुरुआती बातों का जिक्र कर चुके हैं और नाम कैसे बताना वगैरह जान चुके हैं। पर नाम के अलावा लोगों की रुचि आपके काम में भी होती है। अब इंट्रोडक्शन में केवल नाम तो होता नहीं, इसलिए अन्य डिटेल्स भी जैसे काम यानी व्यवसाय, पता ठिकाना, उम्र, शौक आदि भी हमको बताते आना चाहिए। तो चलिए सीखते हैं डिटेल्स फर्निश करना यानी विस्तार से बताना। profession या occupation यानी काम धंधे के बारे में spoken English में वाक्य बनता है I am a dot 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 dot. ये dot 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 में हम खाली स्थान भरेंगे। जैसे मैं टीचर हूं तो मैं कहूंगा I am a teacher. कोई व्यक्ति कहेगा I am a doctor, कोई कहेगा I am an engineer. इस तरह से वो जो भी बोलेंगे उसमें ए या एन लगाएंगे और उसके बाद में वो अपना profession या अपना काम धंधा बताएंगे। दोस्तों, हिंदी में अगर हम एक शब्द का इस्तेमाल न भी करें और कहें मैं शिक्षक हूं तो भी मोटे तौर पर चल जाता है। हो सकता है ग्रामर की दृष्टि से ये उतना सही ना हो, पर बोलचाल में, चलन में ये वाक्य अलाउड है। पर अगर आप अंग्रेजी की बात करें तो अंग्रेजी में I am teacher बोलना अलाउड नहीं है, अटपटा लगता है और बहुत ज्यादा गलत लगता है। इसलिए आपको बोलना होगा I am a teacher, I am an electrician, I am a doctor, I am an engineer, I am a manager वगैरह वगैरह, I am a pilot, I am a driver. जो भी आपको बोलना हो उसमें ए जरूर लगाइए, क्योंकि अंग्रेजी में एक नियम है, काउंटेबल नाउन्स जब सिंगुलर में होते हैं तो उनके साथ ए या एन लगना जरूरी है। काउंटेबल नाउन मतलब गिनने योग्य नाउन्स। अब शिक्षक गिने जा सकते हैं, पायलट्स गिने जा सकते हैं, ड्राइवर्स गिने जा सकते हैं, वो काउंटेबल हुए और वो सिंगुलर में है। एक व्यक्ति एक ही शिक्षक होगा ना, दो शिक्षक तो नहीं होगा, इसलिए I am a teacher, I am a nurse.
जिसका जो profession है वो उसके साथ ए जरूर लगाए, ये अंग्रेजी में नियम है। तो आगे हम समझते हैं कुछ और बातें। तो वाक्य बनेंगे, I am Kailash Sharma, I am a teacher. What are you? याद रखें, who are you पूछने पर नाम बताया जाता है और what are you पूछने पर काम बताया जाता है। Who are you, ऐसा प्रश्न पूछा किसी से, who are you, उसने कहा I am Surendra. What are you mister Surendra, उसने कहा I am a journalist, मैं एक पत्रकार हूं। तो यहां पर आपने देखा कि जब पहले मैंने उससे who are you बोला था तो उसने अपना नाम बताया, और जब मैंने कहा what are you तो उसने अपना काम बताया। अब इसी बात को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि हम सुरेंद्र से किसी और पर्सन के बारे में पूछ रहे हैं और मैंने पूछा who is she, उन्होंने कहा she is Lalita. उन्होंने नाम बताया she is Lalita. What is she? Answer आया she is a doctor. अब यहां पर हमने देखा कि जब मैंने who is she बोला तो सुरेंद्र ने परिचय कराते हुए किसी ललिता नाम की महिला से मुझे इंट्रोड्यूस कराया, और जब मैंने पूछा what is she तो उन्होंने उसका profession बताया। नाम और काम के बाद अक्सर लोगों की रुचि रहती है या तो व्यक्ति के बारे में उसकी उम्र जानने में या फिर वो कहाँ से आया है यह जानने में। तो हम ले लेते हैं पहले उम्र। अब जब उम्र की बात हुई तो अंग्रेजी में उम्र पूछने का तरीका भी थोड़ा रोचक है और हिंदी से तुलना करने पर कभी आप इसे अटपटा भी पा सकते हैं, क्योंकि हिंदी में हम किसी से नहीं पूछते कि आप आ, कितने बूढ़े हैं या आप कितने पुराने हैं। अंग्रेजी शब्द है ओल्ड, हम समझते ओल्ड यानी पुराना, ओल्ड यानी जूना पुराना, ओल्ड यानी बूढ़ा। पर यहाँ पर जब हमने कहा how old are you, तो यहाँ प्लीज ऐसा ना समझे कि हमने उससे पूछा तुम कितने पुराने हो, ये हास्यास्पद लगेगा। दरअसल अंग्रेजी की अपनी खुद की परंपराएं हैं, इसलिए उस पे हमें हिंदी के साथ तुलना करने की बजाय हमें ये सीखने की जरूरत है कि अंग्रेजी में किसी बात को कैसे पूछा जाता है, वहां पर परंपरा क्या है। तो पूछा जाता है how old are you, यानी आपकी उम्र क्या है। What's your age, ये बहुत ज्यादा फॉर्मल हो जाता है और ये आमतौर पर नहीं पूछा जाता। अलबत्ता जो फॉर्म्स हम भरते हैं वहां पर age का कॉलम होता है, तो वहां पर हमें अपनी उम्र लिखनी रहती है। तो वो लिखित अंग्रेजी में यानी रिटन English में तो ठीक है age पूछ लिया और age आपने बता भी दी, परंतु बोलचाल में लोग हमेशा पूछते हैं how old are you, how old is he, how old is she वगैरह वगैरह। तो हमने आंसर दिया I am fifty years old.
She is twenty years old, he is twenty three years old. ये twenty three years old, fifty years old, इसमें आपने देखा कि हमने अपनी उम्र बताई और कहा मैं इतने बरस, इतने साल का हूं, इतने बरस का हूं, इतना मेरा age है। तो fifty years old, twenty three years old, ऐसा बोल करके हमने बताया कि हमारी उम्र क्या है, हम कितने साल के हैं, हम कितने बरस के हैं। रोचक बातों का सिलसिला अंग्रेजी में थमने का नाम ही नहीं लेता। अब एक और रोचक बात अंग्रेजी में ये भी है कि कई बार एक शॉर्टेंड वर्जन इसका इस्तेमाल होता है और बजाय ये कहने के कि I am fifty years old, मैं ये भी कह सकता हूं I am fifty. I am fifty सुनने में अगेन आपको अटपटा लगेगा, पर ये भी अंग्रेजी की परंपरा है। My sister is twenty five, her husband is twenty seven. मेरी बहन पच्चीस बरस की है और उसका पति सत्ताईस बरस का है। इस तरह से बगैर बरस बोले भी वो अंडरस्टूड रहता है और उसमें हम ये भी मान के चलते हैं कि वो पचास या पच्चीस या सत्ताईस जो भी हैं वो साल हैं, न कि महीने, न कि हफ्ते। तो she is twenty five मतलब ट्वेंटी फाइव मंथ्स की है या ट्वेंटी फाइव वीक्स की है, ऐसा नहीं, वो ट्वेंटी फाइव इयर्स की है। यही अंडरस्टूड होता है और यही जाना और समझा जाता है। हिंदी में भी कभी कभी हम कहते हैं अरे उसका कजन है ना राजेश, हमने कहा तो वो यही कोई पच्चीस बरस का होगा, हाँ नहीं नहीं तीस का है। अब ये पच्चीस का बरस बोला, आगे तीस का है बोल दिया और फिर बहस होने लगी तीस का है, बत्तीस का है, बाईस का है। ये जो भी बातचीत हो रही है इसमें हमको बोलना नहीं पड़ रहा है कि साल, ये अंडरस्टूड है। इस तरह से अंग्रेजी में हम लोगों से उम्र पूछते हैं। जब बारी आती है पता पूछने की तो कोई भी आपका पोस्टल address नहीं जानना चाहता। पता पूछने में उनकी रुचि रहती है आप कहाँ से हैं, और यहाँ पर हमें डिस्क्रिप्शन यानी विवेक का इस्तेमाल बहुत अच्छे से करना पड़ेगा। अगर आप किसी दूसरे देश में हैं तो वहां लोगों को ये जानने में रुचि नहीं कि आप किस मोहल्ले में रहते हैं या किस गांव में या किस शहर में, किस जिले में, किस प्रदेश में। वहां लोग केवल आपका देश जानना चाहते हैं, तो वहां आप कहेंगे I am from India. अगर कोई पूछता है where are you from, question होगा where are you from, आप कहां से हैं, आप आंसर देंगे I am from India. लोग अपने अपने देश बताते हैं I am from Japan, I am from United States of America, वो अपना देश बताते हैं। अगर आप अपने ही देश में लोगों से बात कर रहे हैं तो वहां पर संभव है कि लोगों को केवल आपके राज्य में रुचि हो, तो आपने कहा I am from Madhya Pradesh, I am from Rajasthan, where are you from, I am from Kerala.
तो आपने अपने राज्य का नाम बताया और राज्य में ही अगर आप हैं और लोगों ने आपसे पूछा where are you from और आप कहेंगे I am from Madhya Pradesh, तो हास्यास्पद बनेगा क्योंकि आप मध्य प्रदेश में ही हो, सभी लोग मध्य प्रदेश के वहां पर बैठे हैं। ऐसे में आप कहेंगे I am from Indore, I am from Bhopal, I am from Ujjain. आपको जो भी अपने गांव का, शहर का नाम बताना है वो नाम बताइए। परंतु यदि आपने अपने गांव का नाम बताया है और वो गांव छोटा है तो आपको उसके साथ उसका तहसील या जिला भी बताना चाहिए। जैसे आपने कहा I am from Musakhedi in Indore district, तो वहां पे आपने I am from Musakhedi in Indore district बोला, तो यहाँ पर इंदौर जिले का जिक्र करना बहुत जरूरी था। ये हुआ अपने बारे में बताना कि आप कहाँ से हैं, किस एरिया को, किस देश को, प्रदेश को आप बिलोंग करते हैं। अगली चीज जिसमें लोगों की रुचि रहती है वो होती है आपकी hobby यानी आपका शौक। आपने अभी अपना नाम बताना सीख लिया, उम्र बताना सीख ली, अपने काम के बारे में बताना सीख लिया, profession बताना सीख लिया, और तो और आपने अभी सीखा कि कैसे आप बताएं कि आप कहाँ से हैं। पर ये जो शौक वाली बात है इसमें कुछ और चीजें जुड़ती है और ये बहुत लंबा चौड़ा विषय हो जाता है, इसलिए इसे हम लेंगे अगले वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।